प्यार विज चलो, आत्मिक दात्तां दीवी पाल करो, पर पवेखबानी नू वदेरे पालो, जिड़ा प्राई पाशा बोलदा है, वो मनुखा नाल नहीं, सगों परमेशर नाल बोलदा है, एसले कोई नहीं समाई पर वो आत्म विज पेत दियां गलना करदा है, पर जिड़ा पवेखबानी करदा है, वो लाब अते उपदेश अते तसलीदियां गलना मनुख नाल करदा है, जिड़ा पराई पाशा बोलदा है, वो आप ही लाब लेंदा है, पर जिड़ा पवेखबानी करदा है, वो कलीसिय अनू लाब दिन्दा है। जां सिख्या दी गल तो हाटे नाल ना करां ता मेरे तो तो हनू की लाब होवेगा। बेजान वस्तावी जिडियां अवाज दिन्दियां हन पावे वंजली पावे रबाब जे उना दियां सुरा वेज पेतना होवे ता की पता लगे जो की वजाया जान्दा है। जे तुरी बेट काने अवाज देवे ता कौन लडाई लई लक बनेगा। इससे तरह तुसी वीजे साफ गल आपनी जुबानी ना बोलो ता जो बोले अजान्दा है कि में समझे अजान्दा है तुसी हवा नाल गल्ला करन वाले होवोगे। की जानियें जो संसार वेच किन्ने परकार दियां बोलियां हन अते कोई व्यर्थ नहीं है। उपरंत जे ओ बोली मेरी समझ वेच ना ओंदी होवे ता मैं बोलन वाले दे लई अजीब बनागा अते बोलन वाला मेरे लई अजीब बनेगा। एसे तरह तुसी विजद आत्मिक दाता दी पाल कर दे हो ता जतन करो जो कलेशया दे लाब ले तो हनुवादा होवे। एस करके जो पराई पाशा बोलदा है और पराःथ ना करे जो अर्थ今天 वी कर सके। जे मैं प्राई पाशा वेच प्रार्थना करां, ता मेरा आत्मा प्रार्थना करदा है, पर मेरी समझ निश्फल है, मैं आत्मा नल गावाँगा, अते समझ नालवी गावाँगा, नहीं ता जे तुम आत्मा नल ही उस्तत करें, ता जेड़ा अनजान कोल बैठा होया है, जदो नहीं जानदा, जो तुं की आखदा हैं, ओ तेरे तनवाद करन उते आमिन के में आखे, तुं ता तनवाद चंगी तरह नल करदा हैं, पर दूझे नू कुछ लाब नहीं हुंदा, मैं परमेशर दा तनवाद करदा हां, जो मैं तो हाड़े सारें तो मदेरे पराई पाशा बो विश्वासियां लई नहीं, सगो अविश्वासियां दे लई एक निशानि है, पर पविखवाणी ने चाहीना लई नहीं, सगों विश्वासियां लई है उपरंग जे सारी कलीसिया एक था एकठी होवे अते सारे वखो वखरियां पाशामा बोलन अते ना वाकफ अथवा अविश्वासी लोग अंदर आउन ता पला ओ नहीं आखणगे पला तुसी पागल हो पर जे सारे वखवानी बोलन अते कोई अविश्वासी अथवा अजनभी अंदर आवे ता सबना तो कायल कीता जावेगा सबना तो जांचया जावेगा ओदे मांदियां गुप्त गल्ला परगट होण गियां अते ओपरमेशर नू मथा टेकेगा अते आखेगा पई सच्ची मुच्ची परमेशर न दे वेच है अरादना वेच अनुशासन सो परावो गल की है जदों तुसी इकठे हुन्दे हो ता किसे दे कोल पजन किसे दे कोल सिख्या किसे दे कोल अगम ग्यान किसे दे कोल पराई पाशा किसे दे कोल अर्थ है सब कुछ लाब दे ले होना चाहिदा है जे कोई प्राईपाशा बोले ता दो दो अथवा वद तो वद तिन तिन करके बोलन सो वारो वारी अते एक जणा अर्थ करे पर जे कोई अर्थ करन वाला ना हुवे ता ओकलीसिया वेच चुप रहे अते अपने नाल अते परमेशर नल बोले अते नभियां वेच्चों दो अथवा तेन बोलन अते बाकी दे परखन पर जे दूझे उत्ते जो कोल बैठा होया है किसे गालदा परकाश होया होवे ता पहला चुप रहे क्यों जो तुसी सारे एक एक करके पविखवानी कर सकदे हो ता जो सारे सिखन अते सारे दिलासा पौन अते नभियां दे आत्मे नभियां दे वस्विच हन क्यों जो परमेशर गडबडी दा नहीं सगो शान्ती दा परमेशर है जिवें संता दिया सारिया क्लीसियावा विच है क्लीसियावा विच औरता चुप रेण क्यों जो उन्नानू बोलन दी आगया नहीं है सगों ओ अधीन रेण जिवें बिवस्ता भी कहन दी है अते जे को जो सिखना चोंदी आहान ता कार विच आपो आपने पतियाँनू पुछन क्यों जो औरत देल एकलीसिया विच बोलना शरम दी गल है पला परमेशर दा बचन तो हाड़े विच्चों ही निकलया अत्वा निरा तो हाड़े ही तक पहुंचया जे कोई आपने आपनू नभी जा आत्मिक समझे ता जेडियां गल्ला में तो हाणनू लेखदा हां ओ उन्ना नू जान लवे के ओ प्रभू दे हुकम हन पर जे कोई ना जाने ता ना जाने गल का दी मेरे प्रावो पविखबानी करननू पालो अते प्रावी पाशामा बोलन तो ना रूको पर सारियां गल्ला टांग सेर अते जुगती नाल होन